Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Rashtriya chemicals and fertiliser limited RCFL की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स एलिजिबल है, ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, परमानेंट नौकरी आपकी होने वाली है। 133 वैकेंसी निकाली गई है और यस, यहाँ पर सैलरी भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं, 41,888 रुपीज़ पर मंथ ये आपकी सैलरी होने वाली है। बट देखो यार, वीडियो स्टार्ट करने से पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। यहाँ पर बीएससी या डिप्लोमा वाले बच्चे एलिजिबल है, उसके अंदर भी specific branches chemistry and chemical वालों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो अगर फिट होते हो ये क्राइटेरिया में तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए अब डिटेल में वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। डिसिप्लिन यहाँ पर ऑपरेटर इन केमिकल ट्रेनिंग होने वाला है। इन टोटल 133 वैकेंसी निकाली गई है। कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी आप यहाँ पर देख सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो full time and regular BSc in chemistry होना चाहिए फ्रॉम यूजीसी या एआईसीटीई रिकॉग्नाइज्ड। उसके साथ साथ physics as one of the subject होना चाहिए in your 3 years of BSc course. अच्छा, उसके साथ साथ उन्होंने मांगा है passing of the National Council of Vocational Training NCVT examination, इसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। यहां पर कहा गया है जब आप बीएससी का डिग्री लेकर आ रहे हो तो मिनिमम 55% मार्क्स होना चाहिए इन दी लास्ट ईयर, या फिर एवरेज या एग्रीगेट उतना होना चाहिए। अगर आप स्पेशल कैटेगरीज में आते हो एससी एसटी तो उस केस में 50% भी चल जाएगा। अपर एज लिमिट के बारे में बात करें तो 29 इयर्स ये अनरिजर्व्ड ईडब्ल्यूएस वालों के लिए रखा गया है, बट एससी एसटी वालों के लिए अपर एज लिमिट 34 इयर्स है, ओबीसी वालों के लिए 32 है, so on and so forth आप यहां पर देख सकते हो। अगर वो नहीं है डिग्री तो फिर दूसरा आपको यहां पर ऑप्शन दिया गया है full time and regular 3 years diploma in chemical engineering, तब भी ये चल जाएगा। अगेन फ्रेशर्स एलिजिबल है, कोई एक्सपीरियंस नीडेड नहीं है। तो ऐसे आप बाकी भी आप देख सकते हो, वही है बीएससी और यहाँ पर डिप्लोमा की बातें की गई है वेरियस वेरियस फॉर्म में, ठीक है। बट यहाँ पर कहीं पर भी और जो है डिग्रीज उसके बारे में बात नहीं की है, इसका नोट करते हुए चलना है। ये दूसरी वाली वैकेंसी को मैं डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि यार अनरिजर्व वालों के लिए तो वैकेंसी नहीं है, तो डिस्कस करके फायदा क्या है। अगर आप अगर फिट होते हो स्पेशल कैटेगरीज में तो आप ये पढ़ सकते हो, पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। चलिए अब थोड़ी सी और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं। काफ़ी बड़ा पीडीएफ है, मैं सीधा सीधा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले application fees which is 700 rupees plus bank charges and applicable GST, तो ये काफ़ी महंगी यहाँ पर एप्लीकेशन फीस रखी गई है, इस चीज़ का नोट करना है। And this is required to pay by whom, general, OBC and EWS categories. और अगर आप सोच रहे हो बाकी कैटेगरीज के लिए क्या होगा तो यहाँ पर दिया गया है एससी एसटी फीमेल और जितने भी ऐसे हैं PWD ex serviceman, they are not required to pay any application fees. तो इस चीज़ का नोट करते हुए चलना है। नेचर ऑफ दी जॉब यहाँ पर, यहाँ पर एकदम क्लियरली बताया कि नाइट शिफ्ट भी हो सकता है, उसके लिए तैयार रहना है ना। And it is irrespective of the gender, तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ये बात भी क्लियर है। और ऑल इंडिया कहीं पर भी आपको जॉब मिलेगी, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। अच्छा, पहला साल जो है ना ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग, उसमें आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा जिसमें स्टाइपेंड प्रोवाइड करेंगे, रहना पीना खाना वो सब फ्री ऑफ कॉस्ट होगा उनके तरफ से, एकोमोडेशन और बाकी चीज़ें। फिर एक बार आप एक बार सक्सेसफुली ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हो तो फिर आपकी ग्रॉस सैलरी हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ बन जाती है। उसके अंदर सब आ जाता है, बेसिक पे, पर्क्स वर्क सब सारे आपको बेनिफिट्स मिलते जाएंगे। तो मुझे लगता है ये बात भी क्लियर हो गई है। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें तो दो चीज़ों से सिलेक्शन होने वाला है। देखो यहाँ पर कहा गया है online test and the trade test, ये होगा सिलेक्शन प्रोसेस। अब अगर आप बात करो कि ऑनलाइन टेस्ट सीबीटी है तो फिर सर एग्जामिनेशन सेंटर कौन सा होने वाला है? Yes, it is CBT online objective type test, और आपको एडमिट कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा। बट आपका जो सेंटर है वो मुंबई एंड नागपुर, ये दो ही रखा गया है। मीडियम ऑफ टेस्ट आपको अगर मराठी में लिखना है लिख सकते हो, हिंदी में लिखना है, इंग्लिश में लिखना है लिख सकते हो, ये अपॉर्चुनिटी दी गई है। अच्छा, अगर आगे बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी चीज़ें लिखी गई है, बट जो इंपॉर्टेंट बात है कि रीइंबर्समेंट मिल जाता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बट किनको रीइंबर्समेंट मिलता है? रेल और बस फेयर, ये सब का, ये सब का रीइंबर्समेंट स्पेशल कैटेगरीज को मिलने वाला है, जनरल वालों को नहीं मिलेगा। मुझे लगता है ये बात भी क्लियर हो गई है। अगर आगे बात करें कि यहाँ पर आप देख सकते हो examination will be conducted online in venue, हाँ, in venues given in the respective call letter. जो भी आपको कॉल लेटर में आएगा वही मिलेगा, यहाँ पर चेंज करने का ऑप्शन ही होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जब भी भरते हो फॉर्म, बहुत सारी कंपनी ऐसी होती है कि जब भी भरते हो तो फिर बाद में आप उसमें रेक्टिफिकेशन नहीं कर सकते हो, उसमें रिफंड नहीं मिलता है आपको। आप कॉल भी करो तो फिर वो एंटरटेन नहीं करेंगे, क्योंकि कहेंगे हमने पहले ये सारी चीज़ हमारे पीडीएफ में बताई थी। तो इस चीज़ का प्लीज़ ध्यान स्पेसिफिक से आप लिखना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट फिर मुझे मैसेज करते हैं, अरे सर अब हमको चेंज करना है, कैसे करें, नाम चेंज करना है, सर्टिफिकेट मार्क्स चेंज करना है, होगा नहीं। मुझे लगता है ये बात भी क्लियर है। अब एग्जामिनेशन के बारे में बात करें तो एग्जामिनेशन 90 मिनट का होगा, दो पार्ट में बटा हुआ है, 100 क्वेश्चन होने वाले हैं और 50 क्वेश्चन आपके करिकुलम के होंगे, जो भी आपने डिग्री डिप्लोमा में जो जो पढ़ा है उस पर होगा। 50 क्वेश्चन आपके एप्टीट्यूड के होने वाले हैं, जो आप कह सकते हो non tech. There will be negative marking for wrong answer, तो यहाँ पर तुक्केबाजी करना मत, नहीं तो वापस फेल हो जाओगे। चलो आगे बात करते हैं, और ये सारी चीज़ कहाँ पर अपडेट की जाएगी, उनके वेबसाइट पर अपडेट की जाएगी, वो भी उन्होंने कहा है, है ना। तो यहाँ पर बताया नहीं है सिलेबस क्या है या बाकी चीज़ क्या है। तो जो भी अगर आपको डेट ऑफ ऑनलाइन टेस्ट वो भी यहाँ पर नहीं बताया है, कहा गया है कि एग्जैक्ट डेट जो है वो हम बता देंगे आपको इन दी वेबसाइट, तो वेबसाइट विजिट करते रहना है। तो चलो अब आगे लेकर चलता हूँ, थोड़ी सी और बातें करते हैं। ट्रेड टेस्ट यहाँ पर बताया गया है किस प्रकार से ट्रेड टेस्ट होने वाला है, और ट्रेड टेस्ट में अगर आप ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग से अप्लाई कर रहे हो तो उसके अंदर भी आप देख सकते हो यहाँ पर ट्रेड टेस्ट की जानकारी दी गई है, तो वो चीज़ का आप नोट करते हुए चलना। बाकी तो आपके काम का नहीं है क्योंकि दूसरे वैकेंसी के बारे में बताया गया है। अच्छा, यहाँ पर अगर फाइनल सिलेक्शन के बारे में देखें तो वो भी बताया गया है कि अगर आप ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन टेस्ट है, तो फिर वो सर ट्रेड टेस्ट क्यों रखा गया है, वो और चेक करने के लिए अगर बहुत सारे स्टूडेंट अप्लाई करते हो तो उस केस में वहाँ से भी वो मतलब होता है ना कि उनको डिस्क्वालीफाई करते रहना है ताकि लिमिटेड लोगों को जॉब दे सके, तो बस वो सिलेक्शन प्रोसेस में आउट करने के लिए वो सारी चीज़ दे रखी है। मुझे लगता है ये भी क्लियर है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ how to apply, तो आज से स्टार्ट हो गया है एप्लीकेशन 14 मार्च से, कब तक चलेगा, 28 मार्च तक चलेगा। और लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा यार, देखो यहाँ पर अप्लाई करने का अप्लाई ऑनलाइन लिंक भी है, तो आप जा करके अप्लाई कर सकते हो। ये सारी की पॉइंट्स है कि कैसे अप्लाई करना है, ये सारा प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन उन्होंने बताया है, कौन सा इमेज होना चाहिए, कितना साइज होना चाहिए, कैसे अप्लाई करना है, फीस कैसे पे करनी है, सब कुछ सब कुछ बताया गया है। तो ये पढ़ करके ही आप अप्लाई करना ताकि कोई मिस्टेक ना हो। और बस इतना ही है यार, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें नहीं है। और ये पीडीएफ का फॉर्मेट मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया, इतना छोटा छोटा है। चलो कोई बात नहीं, तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye for now, see ya, bye.